नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को मालूम है एमपी एनएचएम के थ्रू स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए वैकेंसीज यहाँ पर रिलीज़ की गई थी। फिर इसके बाद ऑफिशियल वेबसाइट पे अभी हाल ही में अपडेट आपको प्रोवाइड कराया गया था कि स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए आपको चॉइस फिलिंग करनी है। तो सभी कैंडिडेट्स ने जो शॉर्ट लिस्टेड थे चॉइस फिलिंग के लिए जो लिंक एक्टिवेट की गई थी उसके माध्यम से चॉइस फिलिंग की। फाइनली इसी के बाद का अपडेट वेबसाइट पे आ चुका है, देख सकते हैं। 16 अगस्त 2022 को एक और इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ऐड कर दी गई। पोस्टिंग के ऑर्डर यहाँ पे रिलीज़ हो चुके हैं। जो भी कैंडिडेट्स ने चॉइस फिलिंग की थी तो पोस्टिंग के ऑर्डर कैंडिडेट्स के आ चुके हैं। लिस्ट यहाँ पे जारी हो चुकी है। अब आप सभी लोग अपना अपना नाम लिस्ट में आप पे सर्च कर लें। और दोस्तों, यदि आपका नाम लिस्ट में आप पे शामिल है तो अब आप लोगों को ज्वाइनिंग करनी है, आप लोगों को पोस्टिंग दी जा रही। तो कौन से ज़िले में, कौन से डिस्ट्रिक्ट में आप लोगों को ज्वाइनिंग दी जा रही और कौन से ब्लॉक में जाना है और उस ब्लॉक में कौन सा सब हेल्थ सेंटर है, तो ये जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों, ज्वाइनिंग करने के लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस आप लोगों को फॉलो करने हैं, जैसे कि कितने दिनों में आप लोग ज्वाइन करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, आप लोगों को फिटनेस प्रमाण पत्र भी आप लोगों को जमा करना है और इसके अतिरिक्त एक और जानकारी इसमें आप पे रहेगी। साथ ही साथ इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि टोटल कितने कैंडिडेट्स के नाम लिस्ट में शामिल कर लिए गए। तो दोस्तों, पूरी जानकारी इस वीडियो में आप पे कवर करेंगे। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। MP NHM staff nurse कोई भी जानकारी अब आपसे ना छूटे तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। हर वैकेंसी का अपडेट इसी तरीके से आगे भी पाते रहते। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, बढ़ जाते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे पोस्टिंग के ऑर्डर आ चुके हैं। डायरेक्टली इसको यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो देख सकते हैं ये पीडीएफ हमने यहाँ पे ओपन कर लिया। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश एनएचएम मध्य प्रदेश द्वारा ये आदेश जारी हुआ 16 अगस्त 2022 को। अभी हाल ही में ये जानकारी ऑफिशियली आपको वेबसाइट पे दे दी गई। दोस्तों, ये जो आदेश आए, जो पोस्टिंग के ऑर्डर आए, ये स्टाफ नर्स वाले कैंडिडेट्स के लिए, और ये जो EXAM है दोस्तों 2021 में आयोजित कराया गया था। तो लास्ट ईयर वाले कैंडिडेट्स के लिए ये अपडेट यहाँ पे रहने वाला है। और दोस्तों, इसमें आप सभी को बताना चाहता हूँ, जो लिस्ट जारी हुई थी सबसे पहले, इसमें 271 जो संविदा स्टाफ नर्स हैं, इन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया और 271 पोस्ट यहाँ पे खाली हो गई। और इनको लिखा हुआ है प्रतीक्षा सूची के आधार पे, मीन्स वेटिंग लिस्ट से क्लियर किया जा रहा है। वेटिंग लिस्ट यहाँ पे क्लियर कर दी गई और 271 कैंडिडेट्स को पोस्टिंग के ऑर्डर रिलीज़ कर दिए गए। बीस हज़ार रुपये मानदेय आपको सैलरी मिलेगी। और दोस्तों, आपका जो नियुक्ति है, जो आप लोगों का ऑर्डर है, संविदा के आधार पे, मीन्स कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए आप लोगों को ज्वाइनिंग दी जा रही। इसके बाद दोस्तों देखिए, आप लोगों को यहाँ पे टेबल में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। आप लोगों का application number means application ID, आपका नाम दिया गया है, आपके पिता या फिर पति का नाम, आपका जेंडर, आपकी कैटेगरी और आपकी मेरिट रैंक। तो मेरिट रैंक ये सारी जानकारी मिल गई। इसके बाद देख सकते हैं आप सभी लोग सिलेक्शन का रिमार्क आप लोगों को दे दिया गया। तो शॉर्ट लिस्टेड है सभी कैंडिडेट्स इसमें यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड यहाँ पर रहेंगे। और शॉर्ट लिस्टेड के बाद दोस्तों देखिए लिखा है डब्ल्यू एल, तो वेटिंग लिस्ट यहाँ पे क्लियर हो चुकी है। और कैटेगरी वाइज आप लोगों को बता दिया गया कि आप लोगों की जो वेटिंग है यहाँ पे क्लियर कर दी गई। इसके बाद दोस्तों आपको अलॉटमेंट की जानकारी मिल जाएगी, मीन्स आपका ज़िले का नाम आपको बता दिया गया, ज़िले का नाम भी आपको यहाँ पे साथ साथ आपको इंस्टीट्यूट का नाम भी बता दिया गया। तो इस वाले कॉलम में आप लोग देख सकते हैं किसी किसी को डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मिला है, किसी किसी को प्राइमरी हेल्थ सेंटर मिला है। तो जो भी आप लोगों को अलॉटमेंट दिया गया जौन से भी ज़िले में, आप सभी लोग इसमें इंफॉर्मेशन चेक कर लें। अब सवाल उठता है टोटल कितने कैंडिडेट्स के नाम लिस्ट में शामिल कर लिए गए हैं। तो आखिरी के पेज की ओर मैं आपको ले चलता हूँ। तो बिल्कुल आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं टोटल जो है 271 कैंडिडेट्स यहाँ पे रहने वाले हैं। ये सभी कैंडिडेट्स के पोस्टिंग के ऑर्डर आ चुके हैं। आप सभी लोग अपनी अपने पोस्टिंग के प्लेस पे जो भी आपको जिला दिया गया है वहाँ पे जाके आप लोग अपनी ज्वाइनिंग करेंगे। यदि आपका नाम लिस्ट में शामिल है तो अब आपको ज्वाइन करना है, इसके लिए कुछ निर्देश आपको फॉलो करने होंगे। तो सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट जो अपडेट है, यदि आपका नाम लिस्ट में शामिल है, लिखा है स्टाफ नर्स को आदेश प्राप्ति के पंद्रह दिवस के भीतर पदस्थापना स्थल पर उपस्थित होना होगा। तो पंद्रह दिनों के भीतर मीन्स फिफ्टीन डेज़ का टाइम आप लोगों को दिया जा रहा है। पंद्रह दिनों के भीतर आप लोगों को जो है ज्वाइन करना होगा, जो भी जगह आप लोगों को अलॉटमेंट के तौर पे दी गई, अन्यथा जो है आपका नियुक्ति का आदेश निरस्त यहाँ पे माना जाएगा। इसके बाद दूसरा जो इम्पोर्टेंट अपडेट है, सात दिनों के अंदर जो है आपको मेडिकल फिटनेस प्रमाण पत्र ये आपको जमा करना अनिवार्य बोला गया है। तो ये जानकारी भी मैंने आपको यहाँ पे दी। कुछ और इन्फॉर्मेशन इसमें, जैसे कि देखिए जो भी आप लोगों की नियुक्ति है संविदा के आधार पर रहेगी और 31 मार्च 2023 इस डेट तक के लिए आप लोग जो है बॉन्डेड रहेंगे, अनुबंधित आप लोग रहेंगे। तो 31 मार्च 2023 इस डेट तक के लिए आप लोगों को अभी ज्वाइनिंग दी जा रही है, आप लोग अपनी ज्वाइनिंग कर लें। और आगे दोस्तों आपका संविदा का जो अनुबंध है इसको आगे भी बढ़ाया जा सकता है और कोई भी दावा यहाँ पे नहीं किया जा रहा है कि आप लोगों को आगे रेगुलर कर लिया जाएगा या फिर आपको परमानेंट कर लिया जाएगा। अभी जो आपको संविदा के आधार पे ज्वाइनिंग दी जा रही, नियमितीकरण का कोई भी आप लोगों को दावा स्वीकार यहाँ पे नहीं होंगे। तो दोस्तों जो भी इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने यहाँ पे कवर की, उम्मीद करता हूँ अपडेट आप सभी को मिल गया होगा। ये जो लिस्ट है आप सभी लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको वेबसाइट की लिंक आपको प्रोवाइड करा दी। जैसे ही आप सभी लोग POSTING ORDER STAFF NURSE पे क्लिक कर देंगे, आपके मोबाइल में, आपके लैपटॉप में या फिर आपके कंप्यूटर में लिस्ट डाउनलोड हो जाएगी, वहाँ से आप लोग उसको ओपन कर लेना। तो ये अपडेट कैसा लगा जरूर बताएं। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। MP NHM STAFF NURSE कोई भी जानकारी अब आपसे ना छूटे तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें। MP NHM STAFF NURSE हर इन्फॉर्मेशन आगे भी पाते रहते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.